गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो हम सभी आ चुके हैं लाइव और आज हम बात करने वाले हैं हिंदी व्याकरण से शब्द और पद की। आप मुझे कमेंट करते रहें, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है बीच में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं अभी लाइव। जिसको जो भी आपका कमेंट होगा जिससे कि मैं उसको अभी की अभी आपको बताने का प्रयास करूँगा। और जो लोग भी ऑनलाइन आ गए हैं वो भी कमेंट करके मुझे बता दें, जिससे कि मुझे पता चल जाए कि आप लोग ऑनलाइन आ चुके हैं। जब तक आप सबके कमेंट मुझे पता नहीं चलेगा आप लोग ऑनलाइन हैं, मैं आगे नहीं बताने वाला। आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। हुज़ैफ़ा फरीद, ओके बेटा। आज शब्द और पद हम पढ़ने वाले हैं। टेंथ में आपको ये बोर्ड में परीक्षाओं में मिलेगा। छोटा सा टॉपिक है लेकिन इसको जानना बहुत ज़रूरी है। और स्टूडेंट्स लाइव नहीं है, मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ। ग्रुप पर तो इतने स्टूडेंट्स मैसेज देखते हैं लेकिन ऑनलाइन कोई नहीं पसंद करता आना। चलिए कोई नहीं, मुझे अपना टॉपिक पूरा करना है, सो ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं टॉपिक को स्टार्ट करता हूँ। और जो स्टूडेंट्स अभी ऑनलाइन नहीं आए हैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि आप नेक्स्ट वीडियो में टाइम से अपना ऑनलाइन हो जाएं, जिससे कि आपको कोई भी परेशानी अगर होती है टॉपिक को समझने में तो आप उसे, स्लाइड्स मैंने बनाई हुई हैं, आपको नोट्स जो भी तैयार करने हैं अपने नोट्स तैयार कर सकते हैं। चलते हैं तो हम आप समझ गए होंगे कि सर शब्द तो हमें आता है, लेकिन ये पद क्या होता है। तो बेटा मैं आपको अब सबसे पहले बात करूंगा कि इसमें जो प्रश्न हैं, किस तरह के प्रश्न आपको परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, वो प्रश्नों की चर्चा करते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड के साथ। देखिए, इस लेख में हम शब्द और पद की परिभाषा, शब्द और पद के उदाहरण व शब्द किसे कहते हैं, पद किसे कहते हैं, शब्द पद कब बन जाता है, इन प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। शब्द और पद एक ऐसा विषय है जिसमें बहुत से विद्यार्थी दुविधा में पड़ जाते हैं। हम आपकी इसी दुविधा को दूर करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले शब्द किसे कहते हैं, इस प्रश्न को हम जानते हैं। देखिए, शब्द और पद जब आप इसे पढ़ेंगे तो ये आपको जो पढ़ने में तो एक ही चीज़ लगेगी, लेकिन जब आप इसको अच्छे से जान लेंगे, आज की पूरी क्लास कर लेंगे, तो आप बिल्कुल अच्छी तरह से जान लेंगे कि शब्द और पद में क्या अंतर है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा शब्द, एक से अधिक वर्णों के मेल से बने सार्थक वर्ण समूह शब्द कहलाते हैं, जैसे सोहन, खीर, मीरा, खेलता, शतरंज इत्यादि। देखिए, मैं इस परिभाषा को पुनः दोहराता हूं। एक से अधिक वर्णों के मेल से बने। देखिए, आप वर्ण जानते ही हैं हमारे क, ख, अ, ई, ठीक है, ये सब हमारे वर्ण होते हैं। इनके मेल से जो बनते हैं, मेल से बने सार्थक वर्ण समूह। यहाँ पर एक शब्द आ गया हमारा सार्थक वर्ण समूह। देखिए, सार्थक और निरर्थक जो हमारे शब्द होते हैं, इनको दो प्रकार के शब्दों में बांटा गया है। सबसे पहला सार्थक, दूसरा निरर्थक। तो यहाँ पर बस इसको जानना बहुत जरूरी है कि सर अगर हम यहाँ पर कहते हैं कि एक से अधिक वर्णों के मेल से बने शब्द को, समूह को शब्द कहते हैं, तो बेटा अब मैं आपको बता दूं कि सार्थक वर्ण अगर आप यहाँ से हटा देते हैं, उसके बिना इस डेफिनेशन को लिखते हैं, तो वह गलत है, पूर्णतः गलत है। क्यों? देखिए, एक से अधिक वर्णों के मेल से बने शब्द समूह वर्ण वर्णों को क्या कहते हैं? शब्द। आप ये कह रहे हैं। अब मैंने वर्ण जोड़ दिया प और प, प और पा मैंने जब जोड़ा वर्ण तो वो क्या बन गया? पप। पप जब वो बन गया तो आप जानते हैं कि पप कोई शब्द नहीं है। जब पप कोई शब्द नहीं है तो हम उसे शब्द कैसे कह सकते हैं? तो सार्थक वर्ण समूह, सार्थक का मतलब होता है जिसका कोई अपना अर्थ हो। ऐसे वर्णों को जोड़ना है जिनके जुड़ने के बाद जो अपना अर्थ निकालते हों, उन्हें कहते हैं हम सार्थक शब्द। ठीक है, तो यहाँ पर यही लिखा है, एक से अधिक वर्णों के मेल से बने सार्थक वर्ण समूह शब्द कहलाते हैं।
जैसे सोहन, खीर, मीरा, खेलता, शतरंज इत्यादि। दूसरे शब्दों में कहा जाता है कि शब्द वर्णों के मेल से बनते हैं। देखिए, अब हमने दूसरे शब्दों में कहना शुरू कर दिया, शब्द वर्णों के मेल से बनते हैं, लेकिन ध्यान रखना है सार्थक वर्ण। शब्द सार्थक वर्ण समूह या अक्षर समूह होते हैं। सार्थक या तो वर्ण है या हम उसे वर्ण को अक्षर भी कहते हैं, उनका समूह होता है। शब्द स्वतंत्र रूप में प्रयुक्त होते हैं। वर्णों का वही समूह शब्द कहलाता है जिसका प्रयोग स्वतंत्र रूप से होता है। जो शब्द होते हैं हम इसका प्रयोग स्वतंत्र रूप से, ये स्वतंत्र होते हैं शब्द हमारे, ठीक है, इस ये किसी भी व्याकरण के किसी नियमों में बंधे नहीं होते। मानिए राम है, जब आपने राम शब्द एक देखा, वह स्वतंत्र है, आप उसे किसी भी व्याकरण के नियमों से बाद में बांध सकते हैं, लेकिन फिलहाल वो अभी किसी नियमों से बंधा हुआ नहीं है, ठीक है। उसके आगे, जब आप एक से अधिक वर्णों को मिलाकर, जब आप एक से अधिक वर्णों को मिलाकर कोई शब्द बनाते हैं तो वो जरूरी नहीं कि शब्द कहा जाए, वह एक सार्थक अर्थात अर्थपूर्ण शब्द होना चाहिए, तभी उसे शब्द की परिभाषा दी जा सकती है। जैसे कि मैंने सबसे पहले परिभाषा में ही बताया था कि उसमें सार्थक वर्ण होने आवश्यक है। सार्थक वर्ण समूह मतलब कि एक क्रम में उनका होना जरूरी है, वह अपना एक अर्थ देते हों तभी हम उसे शब्द कह सकते हैं। ठीक है, आपके शब्द बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, मुझे पूरा विश्वास है। और उदाहरणों के साथ इसे हम और अच्छे से समझते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। तो चलते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर उदाहरण दिए हैं। क प्लस ल प्लस म कलम, क प्लस म प्लस ल कमल, ल प्लस म प्लस क लमक, ल प्लस क प्लस म लकम। देखिए, हमने यहाँ पर चार उदाहरण दिए हैं, इनमें से केवल पहले दो उदाहरणों को ही शब्द कहा जा सकता है, बाकी दो को नहीं। ऐसा इसलिए है क्योंकि कलम का अर्थ होता है लेखनी और कमल का अर्थ होता है विशेष प्रकार का फूल। समझ में आ गया होगा, ये दोनों शब्द किसी ना किसी अर्थ को प्रकट करने वाले हैं, अतः इन्हें शब्द की संज्ञा दी जा सकती है। लेकिन आप देख रहे होंगे कि आगे के परंतु अन्य दो लकम और लमक किसी भी अर्थ को प्रकट नहीं करते। समझ में आ गया होगा कि यह किसी भी अर्थ को प्रकट नहीं कर रहे हैं।
ये दोनों सार्थक वर्ण समूह नहीं हैं, अतः इन्हें शब्द नहीं कहा जा सकता। यहाँ एक बात स्पष्ट हो जाती है कि केवल वर्णों के सार्थक समूह को ही शब्द की संज्ञा दी जा सकती है। अभी आपके दिमाग में एक चीज़ चल रही होगी कि सर आपने सार्थक शब्द तो बता दिया, लेकिन निरर्थक शब्द, निरर्थक शब्द फिर कौन से होते हैं जिसे आप कह रहे हैं कि उन्हें हम इसमें नहीं रख पाएंगे, नहीं रख सकते, हम केवल सार्थक वर्ण समूह को ही यहाँ पर रख सकते हैं। तो बेटा मैं आपको बता दूं, देखिए शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। सार्थक आप समझ ही गए होंगे, सार्थक का अर्थ होता है जिनका कोई अपना अर्थ हो, ठीक है। तो जैसे राम, श्याम, इनके अपने अर्थ हैं, आपको पता है ये शब्द हैं, ठीक है। लेकिन अब आप कह रहे हैं कि सर सार्थक, चलिए आपने कहा शब्द और निरर्थक भी जब शब्द होते हैं तो उनको यहाँ क्यों नहीं रखा गया। तो मैं आपको पहले बता दूं कि निरर्थक कौन से होते हैं। निरर्थक शब्द वो शब्द होते हैं जिनमें, जिनका जो अर्थ, अर्थ नहीं निकलता, कोई अर्थ नहीं होता जिनका, एक अपना अर्थ नहीं निकलता उनका। उनका अर्थ कौन सा निकलता है, वो सार्थक शब्दों पर डिपेंड होते हैं। जैसे उदाहरण मैं आपको बता दूं, बहुत अच्छे से आप समझ जाओगे। जैसे कि मैंने, हम अपने व्यवहारिक जीवन में या बोलचाल में हम क्या बोलते रहते हैं कि एक उदाहरण वो बोलता हूं मैं कि आपने चाय वाय बना ली। देखिए यहाँ पर मैंने चाय वाय, वाय का प्रयोग किया है, ठीक है, दूसरा साथ में चाय के साथ वाय, ठीक है। तो आप देखेंगे दूसरा आप बोलते रहते हैं रोटी वोटी बना दो, रोटी वोटी। अब आप बोटी बनवा रहे हो या रोटी बनवा रहे हो, ठीक है, लेकिन आपने क्या किया कि रोटी बोटी, चाय वाय, पानी वानी, ठीक है, इस तरह के जो बाद में हमारे शब्द लगे हैं, जैसे वानी, पानी वानी, वानी, चाय वाय, वाय, और ठीक है, इस तरह के जो शब्द हैं हमारे, ये होते हैं हमारे निरर्थक शब्द, जिनका अपना अर्थ नहीं होता। तो।